छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन आपको पता होगा कि भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम का एक महत्वपूर्ण आंदोलन है और इस बार भी क्वेश्चन पूछे गए थे। क्या पूछा गया था? एक तो कारण पूछा था कि इनमें से कौन कारण नहीं था, और एक क्वेश्चन ये पूछा था कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किसके द्वारा किया गया था। तो यहाँ पर देखिए लाइन लिखा हुआ, गांधी जी ने अपने भाषण में कहा, मैं आपको एक मंत्र देता हूँ, करो या मरो। 8 अगस्त 1942 ईस्वी को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बम्बई अधिवेशन, उस समय बम्बई ही था, बाद में मुंबई हुआ, तो वहाँ पर यह भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित हुआ था। तो यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, किसके द्वारा, तो गांधी जी उसका आंसर होगा। आपने देखा होगा टी आर ई 3.0 में ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये सब पहले भी करवाया हुआ था, बार बार रिवीजन करवा रहा हूँ चूँकि क्वेश्चन सब वही है पढ़ने का, कोई नया चीज़ नहीं है इसमें पढ़ना कि मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा जो है लगाऊंगा। बस वही सब चीज़ को आप कॉन्सेप्ट बनाते रहिए। मैथ और रीजनिंग आपने देखा कि सारे लगभग क्लासरूम के ही थे, तो वो सब आप लोग देखते रहिए, कहीं आपको दिक्कत नहीं होगा। बस थोड़ा सा अब ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता हो जाएगी आपको, क्योंकि परीक्षा रद्द हुआ है, कट ऑफ अब आगे बहुत ज़्यादा जाएगा, जान लीजिए। अब एग्ज़ाम होगा उसके बाद फिर बात करेंगे हम। 1942 ईस्वी का भारत छोड़ो आंदोलन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के पश्चात अंग्रेजों के विरुद्ध उठने वाला सर्वव्यापक आंदोलन था। यानी 1942 से पहले एक सर्वव्यापक आंदोलन जो पूरे देश स्तर पे बहुत व्यापक रूप लिया था, वो था अठारह सौ सत्तावन क्रांति। उसके बाद व्यापक रूप से एक कह सकते हैं आंदोलन जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का है, उसमें अंग्रेजों के खिलाफ ये सबसे सशक्त आंदोलन के रूप में जाना जाता है 1942 का भारत छोड़ो। इसमें जो अहिंसावादी जो नेतृत्व करता है गांधी जी, वो भी जो है करो या मरो का नारा देने लगते हैं, यानी खुद मरने की बात करने लगते हैं, या तो देश आज़ाद कराएंगे या खुद मर जाएंगे। यानी कहीं ना कहीं आक्रोशित वो भी हो जाते हैं जो कि एक नरम विचारधारा के व्यक्ति हैं, उनके अंदर भी कहीं ना कहीं जो है खून उबल उठता है। तो अपने आप में समझ सकते हैं कि यह कितना व्यापक रूप ले लिया होगा। इस आंदोलन की प्रबलता ने यह तय कर दिया कि भारत को अब बल प्रयोग करके अधिक समय तक स्वाधीनता से दूर नहीं रखा जा सकता है। भले ही यह आंदोलन अंग्रेजों के द्वारा दबा दिया गया और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को कमज़ोर किया गया, लेकिन ये बात तय हो चुकी थी 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के बाद कि अंग्रेज अब ज़्यादा दिन तक भारत में नहीं टिक पाएंगे।
और ऐसा ही हुआ। और आपको पता होगा कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेज भारत छोड़ करके चले गए। अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन कारण के स्तर पे पूछा था आपका, इसी बार पूछा था, क्या-क्या कारण थे और क्या कारण नहीं थे। एक कारण है आपका द्वितीय विश्व युद्ध। एक क्वेश्चन ये भी पूछा था प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक की घटना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन था, बहुत सारे क्वेश्चन बहुत आसान पूछे गए थे। 1914 से 1918 के बीच प्रथम विश्व युद्ध हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध की घटना उन्नीस सौ उनचालीस से 45 के बीच हुई। बरसाई की संधि जो 18 के बाद हुआ, वहां से भी कई क्वेश्चन पूछे गए। परिणाम से भी क्वेश्चन पूछे गए विश्व युद्ध के, जो कि हमने आपको अच्छे से डिटेल से समझाया हुआ था। विश्व इतिहास के सारे वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, जो लोग नाइन टेंथ वाले भी हैं और सिक्स टू एट वाले भी हैं, एलेवन ट्वेल्व वाले भी। एलेवन ट्वेल्व वाले प्राचीन इतिहास और मध्यकालीन आधुनिक विश्व सबको अच्छे से पढ़िएगा। बाकी सिक्स टू एट वाले जो फिर से अब बैठेंगे, केवल और केवल आप विश्व इतिहास और मॉडर्न हिस्ट्री, आधुनिक इतिहास पे ही फोकस कीजिए। पॉलिटी में जितना हमने कॉन्सेप्ट दिया उसको पढ़िए, साथ साथ नाइन टेंथ के जो बेसिक बुक हैं एनसीईआरटी के, उसको लाइन बाय लाइन अध्ययन कर लीजिए, लाइन बाय लाइन पढ़िए, अच्छे से घेरा लगाइए। आपके पास अब कुछ टाइम मिल गया है, बस इतना कीजिए। और मैथ, रीजनिंग, करेंट अफेयर्स जो हमने आपको दिया है उसको करते रहिए, आपका एग्जाम बेहतर जाएगा। और इस बार टारगेट रखिए कम से कम 85 टू 90 के बीच में लाने का, तब जा कर के आपको सफलता मिलेगी। द्वितीय विश्व युद्ध इसका कारण रहता है भारत छोड़ो आंदोलन का। चूँकि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों ने भारतीयों को ठगा था, खास करके गांधी जी ठगाए थे। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने सर्जेंट की भूमिका निभाई थी। भारतीय सैनिकों को उन्होंने अंग्रेजों के तरफ से लड़ने के लिए जो है आह्वान भी किया था। लेकिन आगे चल कर के अंग्रेजों ने भारत को आज़ादी देने के सिवाय ऊपर से तरह तरह के रॉलेट एक्ट, काला कानून लगा करके, जलियांवाला बाग जैसे हत्याकांड करवा करके भारतीयों को के दिल को दुखाया था। तो कहीं ना कहीं फिर एक मौका था भारतीयों को बदला लेने का, और ख़ास करके प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी इसमें शरीक हुए थे, तो उनको लगा यह मौका आ गया है कि अंग्रेज़ों से फिर से दोबारा बदला लिया जाए, जो उसने पहली बार जो धोखा दे करके प्रथम विश्व युद्ध में भारतीयों का यूज किया था, उसको अब यहाँ पे होने नहीं देंगे। और एक अच्छा मौका मिल रहा है कि भारत को अंग्रेज़ों से स्वतंत्र किया जाए। और उधर से सुभाष चंद्र बोस जैसे क्रांतिकारी नेता भी यहाँ पे आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तैंतालीस के आसपास एक्टिव हो जाते हैं। चूँकि पूरे विश्व स्तर का युद्ध है, अंग्रेजों की स्थिति भी शुरुआती चरण में या लास्ट में भी अच्छी नहीं है, तो कहीं ना कहीं भारतीय सेनाओं का वो प्रयोग करके युद्ध में जीतना चाहेंगे। यहाँ पे गांधी जी के द्वारा जो है आंदोलन में पार्टिसिपेट करने से मना किया जाता है भारतीयों को। तो द्वितीय विश्व युद्ध भी इसका कारण था। और एक समय होता है कि लोहा गर्म है हथौड़ा चलाओ, यानी अंग्रेज को हराने का एक अच्छा मौका भारतीयों को दिख रहा था। द्वितीय विश्व युद्ध की घटना। 1940 का लाहौर अधिवेशन है, क्रिप्स मिशन आया था जिसमें एक भी भारतीय नहीं थे, जबकि वो भारतीयों के लिए कानून बनाने के लिए आया था। तो इसकी भी असफलता जो है सबसे प्रमुख कारण के रूप में थी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। फिर व्यक्तिगत सत्याग्रह, यहाँ पर जो है विनोबा भावे जैसे, पंडित जवाहरलाल नेहरू जैसे व्यक्ति व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू कर देते हैं, क्योंकि इससे पहले भी कई बार गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह किया गया है सामूहिक रूप से, लेकिन यहाँ पे व्यक्तिगत सत्याग्रह होता है। फिर अगस्त प्रस्ताव भी यहाँ पे कारण है। तो अब इसके बारे में एक एक कारण को हम लोग अच्छे से डिटेल से समझेंगे। और यही जब मेंस में क्वेश्चन पूछता है तो पूछेगा भारत छोड़ो आंदोलन क्या है और इसके क्या कारण थे और इसके क्या परिणाम हुए, इसकी व्याख्या करें। जीएस वन का हिस्ट्री सेक्शन का क्वेश्चन है, जीएस वन का हिस्ट्री सेक्शन का ये क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, निश्चित रूप से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं मेंस राइटिंग में भी। तो इसी प्रकार से आपको भूमिका लिखना है, फिर इस आंदोलन के कई कारण हैं उसको लिखना है, जिस प्रकार से हमने ट्री स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है जो लोग मेंस लिखते हैं उनके लिए। बाकी जो लोग टीआरई के एग्जाम में TRE two, TRE three, TRE four में बैठ रहे हैं उनके लिए जो है, या एचएम के एग्जाम में, तो वो लोग बस ऑब्जेक्टिव स्तर पर कौन-कौन से क्वेश्चन क्रिएट हो रहे हैं जो कि मैं आपको बताता चलूँगा, तो उसको आप लोग ध्यान से सुनिएगा। पहला कारण है द्वितीय विश्व युद्ध। इस युद्ध में शुरुआत में अंग्रेजों की स्थिति प्रतिकूल थी, यानी अनुकूल नहीं थी, उल्टा था। जापान द्वारा ब्रिटेन को लगातार पराजय के कारण, जापान एक छोटा सा देश ब्रिटेन को लगातार पराजित कर रहा था और भारत पर भी जापानी आक्रमण का खतरा बना हुआ था। युद्ध के समय खाद्यान्न संकट भी आ चुके थे, महंगाई से भी जनता असंतुष्ट हो चुकी थी। तो ये द्वितीय विश्व युद्ध का कारण था जिस कारण से भारत छोड़ो आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ भारत में हुआ। दूसरा है क्रिप्स मिशन की असफलता। भारत को डोमिनियन स्टेट्स की दर्जा देने की बात हुई थी, किंतु कोई भी भारतीय इसके सदस्य नहीं थे, जिस कारण से भारतीय नेताओं ने इसका विरोध किया। यानी भारत को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा दिया जाता, यानी पूर्ण रूप से स्वतंत्र तो नहीं किया जाता, लेकिन एक संवैधानिक पहलू यहाँ पे स्टार्ट करने की बात थी। जो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन है, जो अंग्रेजों का शासन है, वो समाप्त करके भारतीयों के द्वारा होता, लेकिन ऊपर पे वही रहते। लेकिन इसको भारतीयों ने भी नकारा और उसमें कोई भारतीय सदस्य नहीं थे, स्वाभाविक सी बात है। तो भारतीय नेतृत्वकर्ताओं ने इसको नकार दिया था क्रिप्स मिशन, जो कि 1942 में आया था।
उसके बाद है व्यक्तिगत सत्याग्रह। उन्नीस सौ उनचालीस में गांधी जी राजनीति में पुनः वापस आ गए। आपको पता होगा गांधी जी संघर्ष विराम संघर्ष की नीति अपनाए हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में आप देखेंगे कि 1917 का चंपारण सत्याग्रह कराते हैं, फिर 1920-21 में आते हैं, फिर असहयोग आंदोलन होता है और चौरी चौरा कांड होने के बाद 1922 में जब ये छोड़ते हैं, मतलब संग्राम में पार्टिसिपेट करना, तो इकट्ठे 1930 में फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन में आते हैं, फिर यहाँ पे छोड़ते हैं तो इकट्ठे फिर 1942 में आते हैं। यानी इतना दिन दिन का गैप करके भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी जी पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह उन्नीस सौ उनचालीस में गांधी जी की राजनीति में पुनः वापसी हुई। 1940 में आम लोगों की मनोदशा के बारे में गांधी जी ने जानकारी लिया और व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया, यानी सामूहिक रूप से नहीं बल्कि व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू की। प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रह जो करने वाले व्यक्ति थे विनोबा भावे थे, दूसरे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ये क्वेश्चन बार बार पूछा है, तीसरा भी पूछ देता है, ठीक है। तो तीसरा सत्याग्रही आप लोग थोड़ा सा नेट पे सर्च मार के आपका टास्क रहा, चूंकि टास्क दिए हैं तो आप लोग देखिएगा। तीसरे सत्याग्रही कौन थे जिन्होंने कि व्यक्तिगत सत्याग्रह किया था, ये आपके लिए होमवर्क रहा, लास्ट में हम, हम बताएंगे, ठीक है। लाहौर अधिवेशन और अगस्त प्रस्ताव, आपको पता होगा लाहौर अधिवेशन में क्या हुआ। मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा एक द्वारा क्या हुआ, द्विराष्ट्र सिद्धांत, यहाँ पे द्वि होगा, द्वि द्विराष्ट्र सिद्धांत मतलब दो राष्ट्र की जो है एक भारत और पाकिस्तान का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया। यानी अब भारत एक नहीं रहेगा, अब भारत दो भागों में बटेगा, एक हिंदुस्तान और एक पाकिस्तान। तो ये सिद्धांत जो है मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा लाहौर अधिवेशन में दिया गया। अब घटना को हम क्रमवार पढ़ते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कैसे हुई, कहाँ से हुई, और यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं। 14 जुलाई की घटना 1942 को कांग्रेस कार्यकारिणी समिति ने भारत छोड़ो प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया था और इसकी पुष्टि गांधी जी के माध्यम से 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बम्बई अधिवेशन जो कि ग्वालिया टैंक मुंबई में हुआ था, वहीं से 8 अगस्त 1942 को जो है भारत छोड़ो आंदोलन का जो है शुरुआत होता है, आगाज होता है। इसकी अध्यक्षता उस समय मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कर रहे होते हैं। इस सम्मेलन में गांधी जी ने अपने भाषण में कहा, सारी जनता को बुलाया, वहाँ जो भी लोग थे, मैं आपको एक मंत्र देता हूँ, करो या मरो, डू और डाई।
जिसका अर्थ है भारत की जनता भारत को आज़ाद कराएं या फिर उसकी कोशिश में अपनी जान दे दें। यानी गांधी जी भी पूरा एग्रेसिव मूड में हैं और अपनी जान देने की बात कर रहे हैं, करो या मरो का नारा भी गांधी जी देते हैं। तो गांधी जी के द्वारा ही कह सकते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त 1942 से ग्वालियर टैंक मुंबई जो अधिवेशन होता है वहीं से होती है। याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन पूछा हुआ है, बार बार पूछे जाते हैं। इसकी प्रतिक्रिया में सर गणित ज़्यादा सब पढ़ाए हुए हैं, चुपचाप वीडियो देखिए, ठीक है। गणित उणित पूरा पढ़ाया हुआ है, गणित क्या पढ़ाएंगे, सारा चैप्टर पढ़ाया हुआ, उसको अच्छे से देखते रहिए। प्रीवियस वीडियो जो भी है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक मैथ का, वो जरूर देखिए। इसकी प्रतिक्रिया में ब्रिटिश सरकार द्वारा 9 अगस्त को सुबह ऑपरेशन जीरो, जब 8 अगस्त को गांधी जी घोषणा कर देते हैं करो या मरो का, तो 9 अगस्त को अंग्रेज ने ऑपरेशन जीरो आवर लगाया और इस ऑपरेशन जीरो आवर के तहत सभी जितने भी देश के बड़े नेता थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया। इसी आंदोलन का सबसे व्यापक प्रभाव बिहार और संयुक्त प्रांत जो कि यूपी अभी वर्तमान में है उस पर भी रहा। सभी बड़े नेताओं के साथ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो बिहार के नेता हैं, जयप्रकाश नारायण, इन लोगों की भी गिरफ्तारी हो गई। इस कार्यवाही की प्रतिक्रिया में पूरे देश में व्यापक तौर पर हिंसा और विरोध प्रदर्शन होने लगे। सार्वजनिक संपत्ति जैसे रेल हो गया, डाक हो गया, तार हो गया, बड़े पैमाने पर नष्ट कर दिए गए। जगह जगह स्थानीय सरकारों का गठन किया गया, यानी लोग अपना अपना सरकार बनाने लगे। इसी दौरान बिहार में आज़ाद दस्ता जो कि जयप्रकाश नारायण के द्वारा बनाया गया, विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो आज़ाद दस्ता भारत छोड़ो आंदोलन का ही उपज था। 10 अगस्त 1942 को सदाकत आश्रम को जब्त कर लिया गया था और सरकार की दमनात्मक नीति के विरोध में जनता ने जगह जगह झंडे फहराने लगे। 11 अगस्त, याद रखिएगा ये दिन बिहार के लिए शोक का दिन है। 11 अगस्त 1942 को स्थिति काफ़ी तनावपूर्ण था पटना का। उस दिन विद्यार्थियों का एक जत्था जो है जुलूस निकालते हुए सचिवालय भवन के सामने जो विधायिका है उसके इमारत पर एक राष्ट्रीय झंडा फहराने की कोशिश कर रहा था, किंतु उस समय जो तत्कालीन जिला न्यायाधीश थे, जिला न्यायाधीश उनका नाम था W G Archer. W G Archer ने इन पर निर्ममतापूर्वक गोलियां चलवा दी।
जिसमें सात छात्र शहीद हो गए। याद रखिएगा कितने तारीख की घटना है, ग्यारह अगस्त 1942 की घटना है। जो छात्र थे वो कहाँ कहाँ से थे, कई बार पूछेगा इनमें से कौन छात्र नहीं थे, तो थोड़ा कौन थे उसका नाम याद रखिए। उमाकांत प्रसाद सिंह जो कि सारण के थे, रामानंद सिंह पटना के थे, राजेंद्र सिंह सारण के थे, राय गोविंद सिंह पटना के थे, सतीश प्रसाद झा भागलपुर के थे, जगपति कुमार गया के थे, देवीपद चौधरी शिवहर के थे। विशेषता क्या थी इस आंदोलन का? 1942 का जो बिहार में आंदोलन हो रहा है उसकी क्या विशेषता है? हिंसक तथा अनियंत्रित आंदोलन है, यानी नेतृत्वकर्ता को तो जेल में बंद कर दिया गया है, तो यह आंदोलन क्या हो जाएगा? हिंसक हो जाएगा। केंद्रीय नेतृत्व का अभाव होगा, नेतृत्वकर्ता का यहाँ अभाव होगा चूंकि सबको जेल में बंद कर दिया गया है। आम जनता जबरदस्त भागीदारी निभाती है। युवाओं के लिए हड़ताल, संस्था पर कब्जा, पुलिस संघर्ष आम बात हो गई। महिलाओं की भागीदारी उत्साहपूर्ण देखने को मिलती। अरुणा आसफ, ये बहुत ही जाना पहचाना क्रांतिकारी नाम है महिलाओं में, याद रखिएगा अरुणा आसफ अली, जो कि 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की एक प्रमुख नेतृत्वकर्ता हैं, अभी आ, कह सकते हैं नेत्री हैं। सुचेता कृपलानी, उषा मेहता, जिन्होंने की रेडियो संचालन किया था भारत छोड़ो आंदोलन के लिए, आजाद दस्ता के उषा मेहता, इनका भी नाम याद रखिएगा, बीपीएससी का हिट लिस्टेड क्वेश्चन है ये सब। कई नेता भूमिगत होकर के तोड़फोड़ के कार्यक्रम को स्टार्ट करते हैं, लोगों के बीच जन जागरूकता लाते हैं। छोटे जमींदार और कृषकों ने बढ़ चढ़ करके यहाँ पे हिस्सा लिया। जगह जगह स्थानीय सरकार, समानांतर सरकार का गठन किया गया, आजाद दस्ता का गठन किया गया। और इस प्रकार हम पाते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन भारतीय जनमानस में एक संचित दीर्घकालीन आक्रोश को व्यक्त करने में पूर्णतः सफल रहा। इस आंदोलन के दौरान प्रबल विरोध ने यह स्पष्ट कर दिया कि भारतीयों को पूर्ण स्वाधीनता स्वाधीनता से कम कुछ भी स्वीकार नहीं होगा। ठीक है, तो ये गांधी जी का जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान का चित्र है। पंडित जवाहरलाल नेहरू नीचे में बैठे हुए हैं, गांधी जी जो हैं सोफा पे बैठे हुए हैं, देख ही रहे हैं आप लोग चित्र में। तो ये छोटा सा घटना क्रम है भारत छोड़ो आंदोलन का, ज़्यादा बड़ा तो है नहीं। अब हम लोग पढ़ेंगे आजाद दस्ता और जयप्रकाश नारायण की भूमिका। चूँकि बीपीएससी के लिए ये महत्वपूर्ण टॉपिक, हिट लिस्टेड टॉपिक है, तो अगर भारत छोड़ो आंदोलन पढ़े और जयप्रकाश नारायण की भूमिका को नहीं पढ़े तो आप पूरा भारत छोड़ो आंदोलन नहीं पढ़े, इतना ही समझिए। चलिए, और जो भी लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं, केवल वीडियो देख रहे हैं, अगर जुड़ना है तो अभी भी जुड़ सकते हैं। दो तीन महीना तो टाइम फिर आपको मिल ही गया तैयारी करने का। क्वेश्चन आपको पता ही है, क्वेश्चन इन्हीं सब नोट्स से ही होते हैं। ऑब्जेक्टिव मैं बार बार बोलता हूँ, पढ़ने से आपका कंपटीशन नहीं निकलेगा और बार बार एग्जाम भी रद्द नहीं होगा जो आपको बार बार मौका मिलेगा। अगर मौका मिला है तो सही गाइडेंस, सही तरीका से पढ़ाई कर लीजिए, फ़ायदा में रहिएगा, नहीं तो फिर जीवन तो जैसा है वैसा चल ही रहा है। चलिए, भारत छोड़ो आंदोलन में जयप्रकाश नारायण और आज़ाद दस्ता की भूमिका, दो क्वेश्चन फिक्स रहता है, इसीलिए ये टॉपिक को पढ़ाना बहुत ज़रूरी था और इस बार भी देखा ही और बार बार बोलता ही हूँ कौन कौन से टॉपिक आते हैं आपके एग्जाम में। बस टॉपिक पढ़िए, बुक लेकर के आप चाहिएगा कि विद्वान बन जाए तो विद्वान तो बन सकते हैं, लेकिन कंपटीशन नहीं निकलता है। ठीक है, कंपटीशन निकालने के लिए ज़रूरी है आपका तरीका, एक्सपीरियंस, क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहाँ-कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, उन उन टॉपिकों पे विशेष फोकस कीजिएगा, रिजल्ट में रहिएगा, विद्वान बनिएगा, रिजल्ट से बाहर हो जाइएगा। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रम में 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात एक सशक्त विद्रोह था जिसने अंग्रेजी हुकूमत की नींव हिला दी। भाषा को देखिए कैसे मेंस में लिखा जाता है, जो सत्तरवीं मेंस में लिखेंगे क्वेश्चन पूछेगा भारत छोड़ो आंदोलन में जयप्रकाश नारायण और आजाद दस्ता की क्या भूमिका रही, व्याख्या करें। इसी क्वेश्चन को जब हम लिखते हैं मेंस में तो देखिए एक भाषा किस प्रकार से यहाँ पे हमने लिखा है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रम में 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात एक सशक्त विद्रोह था जिसने अंग्रेजी हुकूमत की नींव हिला दी तथा अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया। तो भाषा ऐसा लिखें जो पढ़ने वाले को भी मजा आवे। इस आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त 1942 को ऐतिहासिक ग्वालिया टैंक बंबई मैदान में गांधी जी के भाषण से हुई, जिसमें करो या मरो का मंत्र दिया। किसने? तो गांधी जी ने। कहाँ पे? ग्वालिया टैंक मुंबई। कब? तो 8 अगस्त 1942 को। ये सब हिट लिस्टेड क्वेश्चन। इस मंत्र के मिलते ही पूरे देश के साथ साथ बिहार में भी अंग्रेजी हुकूमत के विरोध में आंदोलन होने लगे। 9 अगस्त को बिहार का के महत्वपूर्ण नेता, जैसे कौन सा ऑपरेशन था? तो ऑपरेशन जीरो आवर।
ऑपरेशन जीरो आवर के तहत जो है जितने भी प्रमुख नेता थे, जैसे बिहार के नेता थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयप्रकाश नारायण, इनको कैद कर लिया गया, जिससे यह आंदोलन नेतृत्वविहीन हो गया। जगह जगह विद्रोहियों के द्वारा हिंसात्मक गतिविधि तथा झंडा फहराने का काम किया जाने लगा। इसी क्रम में 11 अगस्त को पटना में सचिवालय भवन के सामने जो वहाँ पे क्या था, तो सामने जो भवन है, ठीक है, विधान भवन इमारत पर झंडा फहराने के क्रम में सात विद्यार्थी शहीद हो गए। जिस प्रकार अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बिहार के वीर कुंवर सिंह राष्ट्रीय परिदृश्य में चर्चा का केंद्र बने, वहीं 1942 में आज़ाद दस्ता आंदोलन के चर्चा का केंद्र बना था। आज़ाद दस्ता उन परिस्थितियों की उपज थी जब ब्रिटिश सरकार के दमन की कार्यवाही तेज होने के कारण क्रांतिकारियों ने गुप्त रूप से आंदोलन को बढ़ाने के लिए विशेष कार्रवाई के रूप में काम किया। तो जयप्रकाश नारायण एक ऐसे देशभक्त हैं जो स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भी और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी देश में डटे रहे। और यहाँ पर चूंकि जब क्रांतिकारियों को, नेताओं को गिरफ्तार किया जाने लगा तो इन्होंने गुप्त रूप से आंदोलन करना शुरू किया, गोरिल्ला पद्धति से, यानी छिप करके बाहर करना। तो ये यहाँ पर आज़ाद दस्ता के द्वारा <coughs> शुरू किया गया था। राम मनोहर लोहिया जो उस समय के प्रमुख कह सकते हैं क्रांतिकारी हैं, वो कहते हैं आज़ाद दस्ता की आवश्यकता दो कारणों से हुई थी। जिन युवकों में हिंसा और संघर्ष की भावना बन रही थी, चूँकि यह समय था तब तक जितने भी क्रांतिकारी थे, गरम दल के नेता, सबको फांसी की सजा दे दी गई थी। चाहे भगत सिंह हो, चाहे चंद्रशेखर आज़ाद हो, ये लोग अब नहीं थे। और जो गर्म खून वाले व्यक्ति थे उनको भी एक मार्गदर्शक चाहिए था और मार्गदर्शक को भी सबको जो है यहाँ पर कैद कर लिया गया था। तो जो हिंसात्मक, जैसे हिंसा करने वाले जिन युवकों में हिंसा और संघर्ष की भावना थी, उसको एक सही रास्ता सुनिश्चित करने के लिए यहाँ पर आज़ाद दस्ता का गठन किया गया। क्रांतिकारियों के पास ऐसे साधन और संगठन हो जिसके द्वारा वह सरकार के दमनात्मक कार्यवाहियों का सामना कर सके। ठीक है, तो अंग्रेजों के जो दमनात्मक कार्यवाहियां थी उसको सामना करने के लिए भारतीय नेतृत्वकर्ता के पास मजबूरी थी कि वह हिंसात्मक गतिविधि करने वाले जो युवा थे उनके साथ होकर के दमनात्मक कार्यवाहियों का सामना कर सकते थे। उल्लेखनीय है कि उल्लेखनीय है कि भारत छोड़ो आंदोलन के शुरुआती चरण में ही अंग्रेजों ने बिहार के प्रमुख नेता जयप्रकाश नारायण और अन्य लोगों को गिरफ्तार कर हजारीबाग जेल भेज दिया था।
तो 9 अगस्त को ही गिरफ्तार करके कहाँ भेज दिया गया था जयप्रकाश नारायण को? तो याद रखिएगा हजारीबाग जेल। और वहीं से दीपावली के दिन भाग के निकल गए थे, जेल से भाग गए थे। 9 नवंबर 1942 को लिखा हुआ दीपावली के रात में, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है किस दिन, तो दीपावली की रात में 9 नवंबर को जयप्रकाश नारायण, सूरज नारायण सिंह, रामानंद, ठीक है, योगेंद्र शुक्ल ने हजारीबाग जेल की दीवार फांद कर भागने में फान कर फान कर भागने में सफलता प्राप्त की। ये नेता भागकर नेपाल के तराई के जंगलों में भूमिगत हो गए। कहाँ पहुंच गए? नेपाल का तराई वाला एरिया। और यहीं से छापामार जो गुरिल्ला युद्ध है उसका ट्रेनिंग शिक्षा देने के उद्देश्य से आज़ाद दस्ता का गठन किया। जो हिंसात्मक गतिविधि करने वाले जो युवा थे, जो हिंसा और संघर्ष के बदौलत अंग्रेजों को भगा रहे थे, उनको यहाँ पे ट्रेनिंग करना शुरू कर दिया। इसका संचालन बकरों का टापू, बकरे का टापू एक जगह था नेपाल में, वहीं पर किया जा रहा था, जो कि भोगविलास जंगल के पास था। बकरों का टापू ये यहाँ पे मैप में दर्शाया गया है, ठीक है, नेपाल का हिस्सा है, ये बिहार है, बिहार का एकदम सटा हुआ पार्ट ही था। एक बिहार प्रांतीय आजाद दस्ता परिषद का भी गठन किया, जिसके संयोजक सूरज नारायण सिंह बने। पहाड़ पर रेडियो स्टेशन बनाए गए। रेडियो का प्रचार प्रसार विभाग राम मनोहर लोहिया को बनाया गया। मार्च अप्रैल 1943 में आजाद दस्ता का प्रथम प्रशिक्षण शिविर का आयोजन नेपाल के राजविलास के जंगल में हुआ, जिसके निर्देशक नित्यानंद सिंह थे। अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि बीपीएससी में पूछा जा चुका है कि जो नेपाल में जो भोग विलास का जंगल है, वहां पर राजविलास का जंगल जो वहां पे है, वहां पर जो नेतृत्व करता थे आजाद दस्ता को ट्रेनर थे, वो कौन थे प्रशिक्षण देने वाले? तो नित्यानंद सिंह, याद रखिएगा। वहां पर वो युवाओं को तीन तरह के प्रशिक्षण देते थे। पहला, यातायात के साधनों को क्षति पहुंचाने का। दूसरा, संचार के जितने भी साधन हैं, चाहे वह डाक हो, चाहे तार हो या जो भी हो, उसको नष्ट करने का, या कोई औद्योगिक प्रतिष्ठान है उसको नष्ट कर देना, आग लगा देना। इन कार्रवाइयों को संपन्न करने के लिए तीन उपाय किया जाता था। पहला, एक साधारण तोड़फोड़, औजार या हथियारों के माध्यम से तोड़ दिया गया। दूसरा, आग लगा करके अग्निकांड, फाइलों को नष्ट, जो भी सरकारी कागजात थे उसको जला करके। तीसरा था रासायनिक पदार्थ, बारूद या विस्फोटक का इस्तेमाल करके कार्यालयों को नष्ट कर दिया जाता था, ठीक है।
उसके बाद दल, यहाँ पे दो दल बनाए गए, एक गुप्त रूप से तोड़-फोड़ करने वाला दल, दूसरा जनता के बीच में जा कर के जन आंदोलन को आगे बढ़ाने वाला दल। तो आज़ाद दस्ता के दो दल बने हुए थे, एक गुप्त रूप से तोड़फोड़ का काम करते थे, जितने भी सरकारी संस्थाएं थी, डाकघर था, रेलवे स्टेशन था, जो भी सरकारी दफ्तर थे उसको तोड़ने फोड़ने का काम एक दल करता था, दूसरा वही जनता के बीच जा कर के आंदोलन, जन आंदोलन को बढ़ा रहा था। बिहार में पूर्णिया और भागलपुर आज़ाद दस्ता का प्रमुख केंद्र के रूप में था। सिमली गांव के बैठक के फलस्वरूप आज़ाद दस्ता दो भाग में बट गया, एक सैन्य विभाग जिसमें सेना कमांडर नर नारायण बनाए गए, वही असैन्य विभाग का जो प्रभारी है वो वासुदेव नारायण को बनाया गया। याद रखिएगा, नर नारायण को बनाया गया सैन्य विभाग का और असैन्य विभाग का प्रमुख नारायण प्रभा, ये वासुदेव नारायण को बनाया गया था। तो ये सब क्वेश्चन डीपली है और बीपीएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, तो इसलिए अच्छे से लाइन बाय लाइन क्लियर कर लीजिएगा। आज़ाद दस्ता का अंत मई 1943 में जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया आदि नेताओं को गिरफ्तार कर हनुमान नगर जेल नेपाल में, ये शायद क्वेश्चन दिख रहा था हनुमान नगर जेल का, नेपाल में रखा गया, बाद में छुड़ा लिया गया। पुनः दिसंबर 1943 में इनको गिरफ्तार किया गया। धीरे धीरे इसके गतिविधियों का ह्रास होने लगा जब नेतृत्वकर्ता ही गिरफ्तार हो गए और जुलाई 1944 में कार्तिक प्रसाद सिंह की गिरफ्तारी के साथ ही आज़ाद दस्ता पर विराम लग गया। और इस प्रकार हम पाते हैं कि आज़ाद दस्ता ने अपने विभिन्न कार्यक्रमों एवं हिंसात्मक गतिविधियों के माध्यम से अंग्रेजी सत्ता के नींव को हिलाने का पुरजोर कोशिश किया और इसके बाद अंग्रेज भारत छोड़ने पर मजबूर हुए। तो इस प्रकार हम पाते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान आज़ाद दस्ता ने एक प्रमुख भूमिका निभाई है और साथ-साथ इसमें जयप्रकाश नारायण की भूमिका, राम मनोहर लोहिया की भूमिका एकदम याद रखिएगा। जो रेडियो चलाती थी उषा मेहता, उनका भी नाम याद रखिएगा, राजेंद्र प्रसाद का भी नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो इन लोगों के बारे में निश्चित रूप से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। कहाँ भाग के गए, किस दिन पकड़े गए, कब जेल से फरार हुए, ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा अच्छे से।
पेपर कठिन नहीं बनेगा बल्कि पेपर बन चुका होगा। किसी भी एग्जाम का पेपर दो तीन सेट बनता है, अगर लीक हो गया, आउट हो गया, दूसरा सेट का एग्जाम होगा, पेपर बन चुका होगा, कठिन नहीं बनेगा, कट ऑफ ज़्यादा जाएगा। क्योंकि पैटर्न पता चला चल गया और मौका मिल गया, अब सुधारने का मौका मिल गया। जो लोग कम नंबर ला रहे थे वो भी अब पाँच दस नंबर तो ऐसे ही बढ़ा लेंगे। तो कंपटीशन स्वाभाविक सी बात है, पहले से दस नंबर आपका ईजिली मूड में बढ़ जाएगा। कोई बात नहीं है, आप लोग की तैयारी बेहतर है, आप लोग मेहनत कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, math, reasoning, GK GS, current affairs ये सब पढ़ते रहिए। और जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछे गए, विश्व इतिहास के सारे टॉपिक को नोट्स हमने दे ही रखा है, उसको लाइन बाय लाइन पढ़िए। और हो सके तो हिस्ट्री का नाइन टेंथ और पॉलिटी का इलेवन ट्वेल्व का जो S C R T state level का एन सी आर टी जो भी है भारती भवन वगैरह किताब जो है उसको हो सके तो एक बार अच्छे से देख लीजिए। जो भी आपका विषय है सिक्स टू ट्वेल्व वाले और वन टू फाइव वाले के लिए तो जो नोट्स है वो सफिशियंट है, ठीक है, उतना करते रहिए, आप बेहतर कर लेंगे। क्वेश्चन टफ होता है तो सबके लिए होता है, नहीं बनेगा तो सबको नहीं बनेगा, बनेगा तो सबका बनेगा, इतना ही जानिए। जो कॉमन क्वेश्चन है वो सब लोग बनाते हैं, जो टफ क्वेश्चन है उसमें दिक्कत होती है। तो अब आप लोग का काम है कि जो नोट्स है उसको तो पढ़िए ही, बिहार स्पेशल क्या पढ़ाया नहीं पढ़ाया आपको पता ही है। मैथ भी सारे क्वेश्चन वही सब रहते हैं, बार बार मैं बोलता हूँ कि प्रीवियस जो वर्षों के हैं वो आप रिवीजन करते रहिए तो निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे। थोड़ा सा आप ज़्यादा परेशानी बढ़ेगी, नंबर आपको थोड़ा ज़्यादा लाना होगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। दो टॉपिक अभी हमने आपको पढ़ाया, भारत छोड़ो आंदोलन और आज़ाद दस्ता, ठीक है। रिवीजन करते रहिए, ऑलरेडी कंटेंट में बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं। जो लोग अभी तक कोर्स से नहीं जुड़े हैं तो निश्चित रूप से अगर जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ जाएं, क्रैश कोर्स ले लें। मात्र जो है फाइव नाइन्टी नाइन में आपको क्रैश कोर्स दिया जा रहा है, जिसमें आपके मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस पूरा टॉपिक, हर एक टॉपिक का वीडियो लेक्चर के साथ साथ नोट्स भी अवेलेबल है। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।